दोस्तों हम लोग लेके आपके लिए डिटेल रिव्यू जो कि बहुत शॉर्ट में रहने वाला है कि जो जो टाटा कर्व को लेने के लिए सोच रहे हैं वो रुकें या नहीं रुकें, कब लॉन्च हो रही है और इसका प्राइस क्या रहने वाला है, उस सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो ज़रूर देखिए पूरी वीडियो एंड तक, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। अब इस वीडियो में कौन कौन से पॉइंट्स कवर करने वाले हैं, इसके कॉम्पिटिटर्स कौन से रहने वाले हैं और किस वेरिएंट में आने वाली है, और लगभग इसका जो कॉन्सेप्ट वेरिएंट है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे उससे कितनी वेरी करने वाली है, इसमें क्या क्या Features आने वाले हैं और कौन कौन से इंजन्स आने वाले हैं और लगभग प्राइस क्या रहने वाला है इसका और ये कब लॉन्च होगी। तो दोस्तों फर्स्ट पॉइंट कवर करते हैं पहले, इसके कॉम्पिटिटर्स रहने वाले हैं Hyundai Creta, Seltos, Taycan, ये सारे इसके कॉम्पिटिटर्स रहने वाले हैं। तो भाई वो क्रेटा और आप सब लोग तैयार हो जाइए, इतनी सुंदर दिखने वाली एसयूवी आ चुकी है जो कि एक कूप पे रहने वाली है। अब इसके बाद में बात कर लेते हैं हम ये कौन से सेगमेंट में रहने वाली है। नेक्सॉन और हैरियर के बीच में रहने वाली है ये। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये कॉन्सेप्ट वेरिएंट है, पीछे से देखिए आप कितनी अट्रैक्टिव लग रही है ये। ये लगभग 90 से 95% ऐसी ही रहने वाली है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। लोग सोचते होंगे यार कॉन्सेप्ट वेरिएंट इतना सुंदर दिखा देते हैं, रियल लाइफ में वैसा नहीं है। तो ये लगभग 90 से 95% ऐसी ही रहने वाली है। अलॉय व्हील्स जैसे 18 इंचेस के हैं वो 17 इंचेस के मिल जाएंगे आपको। इसमें Features रहने वाले हैं कि 360 डिग्री कैमरा, एडास, पैरानॉमिक सनरूफ मिलने वाला है आपको। इसमें पेट्रोल और डीजल डीजल ऑप्शन दोनों अवेलेबल रहने वाले हैं। दोस्तों इसकी लेंथ है 4.3 मीटर, जो कि जिसकी सेगमेंट में रहने वाली है क्रेटा, सेल्टोस, इन सब के बराबर है। अब इसके इंजन्स के बारे में बात कर लेते हैं। दो इसमें पेट्रोल इंजन मिलने वाले हैं, एक 1.2 लीटर का, एक 1.5 लीटर का। डीजल इंजन मिलने वाला है 1.5 लीटर का। अब दोस्तों इसके लॉन्च के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये लॉन्च होने वाली है लगभग 2024 में, और इसका प्राइस रेंज जो कि माना जा रहा है 12 से 22 लाख के आसपास रहने वाला है। इसी के साथ दोस्तों वीडियो हमारी यहीं ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना और ज़रूर कमेंट करके बता देना आपको ये कार कैसी लगी। Thank you, thank you for watching.